Hello friend, welcome to the channel Solution. हमारे audio pharmacological classification of drug की सीरीज में आज हम बात करने वाले हैं ड्रग्स फॉर डायरिया। इसे मैंने लिया हुआ है KD Tripathi के एट्थ एडिशन से और इसका पेज नंबर है सात सौ इकतीस, सेवन थर्टी वन।
This audio is uploaded by Solution Pharmacy.
अगर हम बात करते हैं ड्रग फॉर डायरिया तो इसका मतलब होता है ऐसे सारे के सारे ड्रग जो किसी भी तरीके से आपके लूज मोशन के कंडीशंस को, जहां पे एक्सेसिव वाटर स्टूल का एक्सक्रीशन होता है, इसे मैनेज या कंट्रोल करने का काम करते हैं। साथ में ये हर एक तरीकों को कवर करेगा जिसमें उनका प्रोटेक्शन या उसके कॉज को इनिबिट करने का प्रोसेस हो, वो सब इसके अंदर आ जाते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें मेन क्लासेस के, तो ड्रग्स फॉर डायरिया के अंदर आपके चार मेन क्लास आते हैं। चार मेन क्लास के फिर फर्दर सब क्लास भी देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इन चार मेन क्लास के बारे में। सबसे पहला क्लास है आपका एंटी माइक्रोबियल ड्रग, दूसरा है आपका non specific anti diarrhoeal drug, तीसरा है आपका प्रोबायोटिक्स, चौथा और आखिरी क्लास है drugs for inflammatory bowel disease. तो इन सब क्लास को देखेंगे, साथ में इनके सब क्लास और एग्जाम्पल को भी देखना शुरू करते हैं। पहले पकड़ते हैं पहला क्लास एंटी माइक्रोबियल ड्रग का। एंटी माइक्रोबियल ड्रग कहने का मतलब होता है ऐसे ड्रग जो कि आपके उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने का काम करेंगे जिसकी वजह से आपको लूज मोशन की प्रॉब्लम हुई थी। एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो उसके अंदर एंटीबायोटिक्स आते हैं जैसे नॉरफ्लॉक्सासिन, स्पेलिंग है नॉर, एन ओ आर, उसके बाद है floxacin, F L O X A C I N, norfloxacin. उसके बाद दूसरा एग्जांपल है आपका ciprofloxacin, cipro C I P R O floxacin, F L O X A C I N, ciprofloxacin. तीसरा एग्जांपल है आपका ofloxacin, O F L O X A C I N, ofloxacin. Next example है आपका rifaximin, rifaxi R I F A X I M I N, rifaximin. Next example है आपका कोट्राइमोक्साजोल, को सी ओ और trimoxa T R I M O X A Z O L E, cotrimoxazole. Next है आपका tetracycline, tetra T E T R A plus cycline C Y C L I N E, tetracycline. Next example है आपका erythromycin, E R Y T H R O erythro और mycin M Y C I N, erythromycin. Next example है आपका metronidazole, metro M E T R O metro plus nidazole N I D A Z O L E, metronidazole. दूसरा जो हमारा मेन क्लास था वो था non specific anti diarrhoeal drug, यानी कि ऐसे ड्रग जिनका कोई स्पेसिफिक स्पेसिफिकेशन आपके एंटी माइक्रोबियल के रेस्पेक्ट में नहीं है। हाँ, आपके लूज मोशन की कंडीशन को वापस से रिस्टोर करने में काफी मदद करते हैं। इस non specific anti diarrhoeal drug के अंदर हमारे तीन सब क्लास हैं। पहला सब क्लास है एब्जॉर्बेंट, दूसरा है एंटी सिक्रीटरी ड्रग और तीसरा है एंटी मोटिलिटी ड्रग। सबसे पहला है एब्जॉर्बेंट, यानी कि ऐसे ड्रग जो कि एक्सेसिव वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम करते होंगे, क्योंकि लूज मोशन का जैसा हमने कहा था एक्सेसिव वाटर का एक्सक्रीशन होता है। इस एब्जॉर्बेंट के अंदर का एग्जाम्पल है आपका इस्पागुला, यानी कि जिसे हम सरल भाषा में इसबगोल कहते हैं। दूसरा है आपका methyl cellulose, methyl M E T H Y L, फिर cellulose C E L L U L O S E, methyl cellulose. दूसरा जो सब क्लास है नॉन स्पेसिफिक Antidiarrheal Drug के अंदर का, वह एंटी सिक्रेटरी ड्रग, यानी कि ऐसे ड्रग जो कि आपके कोलोन में यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर और इलेक्ट्रोलाइट के सिक्रीशन को कम करते होंगे, ताकि इसका यूज फर्दर स्टूल को ढीला करने में या इलेक्ट्रोलाइट के वेस्ट होने की कंडीशन को रोकने में यूज किया जाता है। इसके अंदर का मेन एग्जाम्पल है आपका रासेकाडोट्रिल। रासेकाडोट्रिल के ऊपर हमने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। दूसरा है आपका bismuth sub salicylate, bismuth B I S M U T H sub salicylate S U B S A L I C Y L A T E, bismuth sub salicylate. Next example है आपका anti cholinergic, anti A N T I और cholinergic C H O L I N E R G I C S, anti cholinergic. आखिरी है आपका octreotide, octreo O C T R E O, octreo और tide T I D E. Next sub class है आपका नॉन स्पेसिफिक Antidiarrheal Drug के अंदर, वह एंटी मोटिलिटी ड्रग, यानी कि ऐसे ड्रग जो कि गैस्ट्रिक मोटिलिटी को कम करने का काम करते होंगे ताकि आगे जाकर के आपके लार्ज इंटेस्टाइन से स्टूल वाटर के फॉर्म में एक्सक्रीट ना हो सके। इसके अंदर के महत्वपूर्ण एग्जाम्पल हैं codeine, C O D E I N E. दूसरा है आपका diphenoxylate, di D I phenoxylate, P H E N O X Y, phenoxylate L A T E, यानी कि डाइफेनॉक्सीलेट। और तीसरा एग्जांपल है आपका लोपेरामाइड, ये भी काफी चलता है, lopera L O P E R A plus mide M I D E, यानी कि लोपेरामाइड। ये हो गया हमारा दूसरा main class non specific anti diarrhoeal drug का। तीसरा मेन क्लास था आपका प्रोबायोटिक्स, जो कि ऐसे बैक्टीरिया को इन्हेंस करते हैं जो कि आपके गट मोटिलिटी के लिए अच्छा होता है, और उसके कुछ महत्वपूर्ण एग्जाम्पल इस तरीके से हैं। लैक्टोबैसिलस, यानी कि बिल्कुल वही बैक्टीरिया जो कि आपके दूध को दही बदलने का काम करता है, इसलिए लूज मोशन में दही खाना अच्छा माना गया है। उसके बाद अगला जो स्पेसीज है आपका वह है Streptococcus faecalis, Enterococcus specific species, Bacillus calciulici. इस तरीके से कुछ एग्जांपल हैं आपके प्रोबायोटिक्स के। This is not so very useful in case of diarrhoea, because ये केवल उस कंडीशन को थोड़ा सा कम करने का काम करता है।
नेक्स्ट चौथा मेन क्लास है आपका drugs for inflammatory bowel disease. इसके तीन सब क्लास हैं। पहला सब क्लास है फाइव ए एस ए कंपाउंड्स। इसके अंदर के इंपॉर्टेंट एग्जांपल है sulfa salazine, sulfa S U L F A, sala S A L A और zine Z I N E, sulfa salazine. दूसरा है mesalazine, M E S A L A Z I N E, mesalazine. Next example है आपका balsalazide, B A L bal sala S A L A zide Z I D E, balsalazide. Next example है आपका olsalazine, olsalazine O L S A L A, olsalazine Z I N E, olsalazine. Next sub class है ग्लूकोकोर्टिकॉइड्स का। इसके अंदर एग्जांपल है आपका प्रेडनिसोलोन और हाइड्रोकॉर्टिसोन, एनिमा के केस में जिसको हम देते हैं। और आखिरी sub class drugs for inflammatory bowel disease के अंदर वह है आपका इम्यूनोसप्रेसेंट, जो कि आपके इम्यून सिस्टम को टेम्परेरीली कंट्रोल वे में सप्रेस करते होंगे। इसके अंदर के एग्जांपल है azathioprine, aza A Z A thio T H I O और prine P R I N E, azathioprine. दूसरा है आपका methotrexate, metho M E T H O और trexate T R E X A T E, methotrexate. Next example है आपका cyclosporine, cyclos C Y C L O S भी जोड़ दो या साइक्लोस्पोरिन भी बोल दो तो ऐसा बोल सकते हैं हम cyclosporine C Y C L O cyclosporine S P O R I N E cyclosporine. Next है T N F inhibitor, T N F alpha हम इसको बोलते हैं ना, तो टीएनएफ इनहिबिटर। नेक्स्ट है आपका infliximab, inflixi I N F L I X I और mab M A B, infliximab.
This audio is uploaded by Solution Pharmacy.
तो ये था हमारा आज का क्लासिफिकेशन जिसमें हमने बात किया ड्रग्स फॉर डायरिया। अगर आप आज के इस वीडियो का ऑडियो फॉर्मेट और आज से पहले अपलोड किए गए सभी वीडियोस के केवल audio format free of cost अपने मोबाइल पर डाउनलोड करके शेयर करना चाहते हैं, जब कभी भी आपका मन करे रिकॉल करने के लिए क्लासिफिकेशन को सुनना चाहते हैं, तो ऐसा फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इसके लिए आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा, वहां पे आपको एक गूगल ड्राइव का डायरेक्ट लिंक मिलेगा, उसे क्लिक करके आप जो चाहें जितना चाहें ऑडियो फॉर्मेट डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you, take care.